नमस्कार, मैं प्रिया। आज दो नवंबर। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज पूरे देश में मनाई जाएगी Dhanteras. आज विधानसभा की दो सीटों पर होगी परिणाम की घोषणा। जनता दरबार के बाद बोले सी एम नीतीश। अब सभी प्रखंडों में होंगे पंचायत समिति सरकार भवन। बिहार में धान खरीद की हुई शुरुआत, दिक्कत होने पर इस नंबर पर करें कॉल। अब चले बढ़ते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज पूरे देश में मनाई जाएगी Dhanteras. Diwali से दो दिन पहले आज Dhanteras का त्योहार मनाया जाना है, जो इस बार दो नवंबर को पड़ रहा है। इस दिन मां लक्ष्मी, धन के देवता कुबेर, धनवंतरी की और यमराज की पूजा की जाएगी। इस दिन सोने, चांदी और घर के लिए बर्तन खरीदने की परंपरा है। आज के दिन विधि विधान की गई पूजा अर्चना करने से घर परिवार में सदैव सुख समृद्धि का वास बना रहता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Dhanteras का त्योहार कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तारीख को मनाया जाता है। Dhanteras के दिन पीतल, चांदी, स्टील के बर्तन खरीदने की परंपरा है। मान्यता है कि इस दिन बर्तन खरीदने से धन समृद्धि आती है। बिहार में अब जल्दी सुलझ जाएंगे जमीन से जुड़े मामले। नाम बिहार का आए तो जमीन विवाद का जिक्र होता ही है, क्योंकि घर चाहे कोई भी हो, जमीन से जुड़े विवाद का होना लाजमी है। जमीन से जुड़े विवाद ही कारण बनते हैं पारिवारिक कलह और अशांति का। यही कारण है कि बिहार सरकार लगातार यही कोशिश करती आई है कि समय पर जमीन से जुड़े विवादों को सुलझाया जाए। इसी कड़ी में अब जमीन विवाद को सुलझाने के लिए सरकार ने तकनीक का सहारा लेने का फैसला लिया है, जिसके तहत ही जल्द ही जमीन विवादों से निपटारे के लिए अधिकारियों का व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जाएगा। इसमें सभी जिलों के अपर समाहर्ता सहित विभाग के प्रभारी पदाधिकारी और संबंधित प्रशाखा पदाधिकारी और सहायक को जोड़ा गया है। इसका मकसद विभाग के बीच आपसी तालमेल से भूमि विवाद के मामलों का त्वरित निपटारा करना है। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे अनुराग आनंद की। अनुराग आनंद का जन्म आज ही के दिन साल उन्नीस सौ अठहत्तर को बिहार की राजधानी patna में हुआ था। अनुराग आनंद एक भारतीय लेखक हैं, जिनके पास स्वयं सहायता, सामान्य कथा और ऐतिहासिक कथा शैलियां में कई बेस्ट सेलिंग किताब है। वो pharmaceutical, fast moving consumer goods और वित्तीय सेवाओं जैसे उद्योग में अनुभव के साथ एक कॉर्पोरेट पेशेवर के रूप में डबल हैट भी हैं। ज्ञात हो, आनंद के लेखन करियर की शुरुआत पिलर्स ऑफ सक्सेस दो हज़ार चार पुस्तक से हुई थी, जो एक स्वयं सहायता पुस्तक है, जिसकी उत्पत्ति आनंद के कॉलेज के दिनों में दिल्ली स्थित N G O U N E S के साथ जुड़ने के कारण हुई है। बिहार में पंचायत चुनाव लड़ने वाले हर उम्मीदवार को करना होगा ये काम। बिहार में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव और ग्राम कचहरियों के चुनाव में मनमाना धन खर्च कर जीतने वालों की मुश्किलें अब बढ़ने वाली है, क्योंकि राज्य निर्वाचन आयोग ने पहली जनवरी तक हर हाल में चुनावी खर्च का हिसाब शपथ पत्र पर देने के लिए कहा है। इसको लेकर आयोग ने साफ शब्दों में समय सीमा के साथ चुनाव खर्च का ब्यौरा देने के लिए प्रारूप भी तय कर दिया है। इसके साथ ही जिला निर्वाचन अधिकारियों को प्रारूप भेजकर खर्च तलब करने का निर्देश जारी किया गया है। इसको लेकर आयोग सख्त है। इसके साथ ही आयोग ने यह साफ कह दिया है कि आयोग की बात नहीं मानने और इस समय पर खर्च का ब्यौरा नहीं देने वालों की सदस्यता भी जा सकती है।
जनता दरबार के बाद बोले सीएम नीतीश। बीते दिन सीएम नीतीश ने एक बार फिर से जनता दरबार लगाया था। इस दौरान उन्होंने अपने पास आए सभी फरियादियों की फरियाद सुनी, साथ ही समय पर समस्याओं का हल निकालने के लिए अधिकारियों को तलब किया है। जिसके बाद उन्होंने मीडिया से बातचीत की, जिसके तहत उन्होंने कहा कि कोरोना की वजह से जनता दरबार में आने वाले लोगों की संख्या तीन सौ के करीब हो गई है। स्थिति नियंत्रण में होने के बाद पहले की तरह लोग आने लगेंगे। कोरोना के रोकथाम के लिए अधिक से अधिक लोगों की जाँच कराई जा रही है। इससे बचने के लिए लोगों को वैक्सीन भी लगाने का काम हो रहा है। वहीं उन्होंने बिहार के दो विधानसभा क्षेत्रों में हुए उपचुनाव को लेकर कहा कि अब जनता मालिक है। कुछ लोग हम लोग पर अनाप शनाप बोलते हैं तो उन्हें पब्लिसिटी मिलती है। छठ के दौरान नंगे तार से नहीं होगी बिजली की आपूर्ति। छठ महापर्व को लेकर अभी से ही बिहार में तैयारियों का सिलसिला शुरू हो गया है। यही कारण है कि बिहार सरकार छठ महापर्व को लेकर अभी से ही काम में जुट गई है। छठ महापर्व को लेकर बेहतर तरीके से बिजली आपूर्ति के लिए डिवीजन स्तर पर कंट्रोल रूम खोले जाएंगे। साथ ही सभी इलाकों में होने वाली बिजली आपूर्ति के बारे में पूरी जानकारी ली जा सके, इसको लेकर कंपनी ने इंजीनियर को निर्देश जारी कर दिया है। मोहल्ले की बिजली आपूर्ति का काम हो जाए तो उस अनुसार ट्रांसफार्मर लगाए जाएंगे। वहीं अगर किसी मोहल्ले में छठ घाटों तक बिजली आपूर्ति होती है तो उस स्थिति में वहां अतिरिक्त ट्रांसफार्मर लगाए जाएंगे। पूजा पंडाल और छठ घाटों के बीच हाई टेंशन लो टेंशन के तारों के बीच उचित दूरी रखी जाएगी। इसके साथ ही किसी भी संभावित हादसे को रोका जा सके इसकी कोशिश की जाएगी। वहीं घाट पर कवर्ड तार से ही बिजली आपूर्ति करने को कहा गया है। अशोक स्तंभ vaishali में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। विभिन्न भारतीय स्थलों में फैले स्तंभों की श्रृंखला में से एक अशोक स्तंभ vaishali बिहार में स्थित है। सम्राट अशोक ने इन सभी सिद्धांतों को एक खंभे पर उत्कीर्ण करवाया और इस प्रकार भगवान बुद्ध और बौद्ध धर्म को श्रद्धा और भक्ति समर्पित की थी। ये कॉलम कोल्हुआ में स्थित है और उच्च गुणवत्ता के एक पत्थर पर बना हुआ है। ये पत्थर लाल पत्थर है जो ऊंचाई में अठारह दशमलव तीन मीटर ऊंचा है। स्तंभ के शीर्ष पर एक विशाल चित्र बना है। ये स्तंभ आज भी सुरक्षित और बरकरार है। यहाँ पास में एक छोटा सा टैंक स्थित है जिसे रामकुंड टैंक भी कहा जाता है। आज विधानसभा की दो सीटों पर होगी परिणाम की घोषणा। हाल ही में विधानसभा की दो सीटों पर उपचुनाव के लिए मतदान करवाए गए थे, जिसके बाद अब आज वोटों की गिनती होने वाली है। Tarapur विधानसभा का विधायक कौन बनेगा, इसका फैसला आज बारह बजे तक होने की उम्मीद जताई गई है। अगले चार वर्ष तक क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करने का मौका किसे मिलेगा, इस सीन से भी पर्दा हट जाएगा। उपचुनाव में यहां से नौ प्रत्याशी मैदान में है। वहीं कुशेश्वर स्थान की बात करें तो यहां भी स्थिति आज स्पष्ट होने वाली है, जिसके बाद आज किस प्रत्याशी और कौन सी पार्टी को जीत मिलेगी इसका फैसला हो जाएगा। नम आंखों से दी गई ऋषि रंजन को विदाई। लेफ्टिनेंट ऋषि रंजन अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं, लेकिन उन्हें याद समूचे देश के साथ साथ बिहार भी हमेशा ही करेगा, क्योंकि हादसे में जान गंवाने वाले लेफ्टिनेंट ऋषि रंजन की जान गई तो उन्हें अंतिम विदाई देने का हुजूम उमड़ गया और लोगों ने खूब नारेबाजी भी की। साथ ही पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे भी लगाए, क्योंकि पाकिस्तान के नापाक हरकतों के कारण ही ऋषि की जान गई थी। जिसके बाद वहां मौजूद लोगों ने नम आंखों से अपने लाल को अंतिम विदाई दी। इससे पहले ऋषि रंजन का पार्थिव शरीर विशेष विमान से patna एयरपोर्ट लाया गया, जहाँ एयरपोर्ट पर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करने के बाद patna से वाया रोड बेगूसराय उनके आवास पर लाया गया।
बिहार के प्राइवेट स्कूल को भी आर टी ई के दायरे में लाने की शुरू हुई तैयारी। बिहार में अब सभी निजी स्कूलों को विभाग के ई संबंधन पोर्टल के तहत आर टी ई में लाने की तैयारी हो रही है, जिसके तहत अब बिहार में शिक्षा विभाग के दायरे में नहीं आए निजी स्कूल को तीस नवंबर तक शिक्षा विभाग के पोर्टल से रजिस्ट्रेशन कराने का वक्त दिया गया है, जिसके बाद ही विभाग ऐसे स्कूलों का वेरिफिकेशन करेगा और वेरीफाई होने वाले सभी स्कूलों को एक खास कोड दिया जाएगा, जिसके बाद इन सभी स्कूलों में आर टी आई के प्रावधान लागू किए जाएंगे। वर्तमान समय में विभाग में दस हजार से ज्यादा निजी स्कूल का संचालन हो रहा है, लेकिन बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के पास इन सभी स्कूलों का कोई आंकड़ा उपलब्ध नहीं है। अब सरकार ने इस संबंध पोर्टल के जरिए सभी निजी स्कूलों को अपने रजिस्ट्रेशन कराने का निर्देश दे दिया है। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी के कारण नवंबर के पहले ही सप्ताह में होगी कपकपाने वाली ठंड। नवंबर महीने की शुरुआत हो गई है। अभी से ही लोगों के घरों के पंखे बंद हो चुके हैं और लोग बिना कंबल और चादर के नहीं सो पा रहे हैं, जिससे लोगों को एक बात का तो अंदाजा है कि इस बार की ठंड रूह कपकपाने वाली होने वाली है, क्योंकि हाल ही में मौसम विभाग ने भी जनवरी फरवरी के महीने में कड़ाके की ठंड गिरने की बात कही है। इसी बीच मौसम को लेकर एक और बड़ी जानकारी निकल करके सामने आई है, जिसके तहत अगले एक सप्ताह में ही ठंड का रौद्र रूप देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार नवंबर महीने के पहले सप्ताह में मौसम में अधिक परिवर्तन दिखाई देने वाला है। आलम कुछ यूं रहेगा कि तापमान बारह डिग्री तक भी जा सकता है। बिहार झारखंड में सड़क ठेकेदार पर इनकम टैक्स की छापेमारी। आयकर विभाग ने बिहार और झारखंड में काम करने वाले एक प्रमुख निर्माण ठेकेदार के खिलाफ छापेमारी की है, जिसके बाद लगभग एक सौ करोड़ रुपए की काली कमाई का खुलासा हुआ है, जिसको लेकर केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने सारी जानकारी साझा कर दी है। सी बी डी टी की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार पांच दशमलव सात एक करोड़ रुपए की नकदी जब्त किए गए हैं और दस बैंक लॉकर पर रोक लगाने का काम किया गया है। इतना ही नहीं, छापेमारी से यह भी पता चला है कि यह समूह सामग्री की खरीद पर खर्च बढ़ाकर अपने मुनाफे को कम कर दिखा रहा था। सी बी डी टी ने कहा है कि समूह अन्य व्यावसायिक खर्चों को भी बढ़ाकर दिखाया गया है। इसके साथ ही और भी कई घोटालों का खुलासा भी हुआ है। अब सभी प्रखंडों में होंगे पंचायत समिति सरकार भवन। बिहार में कुल मिलाकर पाँच सौ चौंतीस प्रखंड है। वहीं इन सभी प्रखंडों में पंचायत समिति सरकार भवन बनाने की तैयारी कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार इस भवन में प्रखंड प्रमुख, पंचायत समिति के कार्यपालक पदाधिकारी और संबंधित सभी कर्मचारियों के बैठने की व्यवस्था होगी। इसको लेकर पंचायती राज विभाग जल्द ही प्रस्ताव तैयार करने वाला है। विभाग की तरफ से इस प्रस्ताव पर वित्त और कैबिनेट की स्वीकृति लेने के बाद भवन निर्माण की प्रक्रिया शुरू की जाएगी, जिसके बाद लगभग दो करोड़ की लागत से एक भवन को तैयार किया जाएगा, जिसमें अनुमानित एक हजार करोड़ से अधिक राशि खर्च होने वाली है। इसको लेकर विभाग के पदाधिकारी बताते हैं कि एक पंचायत समिति सरकार भवन के निर्माण पर दो करोड़ लागत आने का अनुमान है। भवन के नक्शे को लेकर भवन निर्माण विभाग से मदद ली जाएगी।
मिड डे मील के लिए अब कैश पेमेंट के जरिए नहीं होगी सब्जी से लेकर तेल तक की खरीद। अब तक मध्याह्न भोजन की खरीदारी कैश की मदद से की जाती रही है, लेकिन अब मध्याह्न भोजन में अब सब्जी, नमक से लेकर तेल तक की खरीद कैश पेमेंट से नहीं होगी, यानी कि अब खरीद डिजिटल मोड में की जाएगी। साथ ही इसमें वेंडर के जरिए खेती भी की जाएगी, यानी कि अब सीधे दुकानदार या वेंडर विशेष के खाते में खरीद का पैसा जाएगा। इसको लेकर राज्य सरकार ने सिंगल नोडल अकाउंट से स्कूल का अकाउंट कनेक्ट करने की बात कही है, जिसके तहत बिहार राज्य मध्याह्न भोजन निदेशक सतीश चंद्र झा की माने तो सिंगल नोडल अकाउंट से स्कूल का अकाउंट कनेक्ट रहेगा। जैसे ही वो पैसा किसी दुकानदार के खाते में जाएगा, वैसे ही इसकी जानकारी मध्याह्न भोजन निदेशालय और शिक्षा विभाग के वरिष्ठ अफसरों को मिल जाएगी। दिल्ली के तर्ज पर अब बिहार में होगी पराली से छुटकारा पाने की व्यवस्था। इन दिनों बिहार में धान की कटाई का काम हो रहा है, ऐसे में पराली जलाने के मामले भी सामने आने लगे हैं। इसको लेकर ही बिहार में तैयारियां अभी से ही शुरू कर दी गई है। वहीं इसको लेकर बिहार कृषि विश्वविद्यालय ने बायो डिकम्पोजर का ऑर्डर दे दिया है, जिसकी मदद से पंद्रह दिनों में ही पराली गलकर खाद बन जाती है। खाद बनने के बाद ही खेतों में बुआई की लागत भी कम हो जाएगी, जिसके बाद अब उम्मीद यही जताई जा रही है कि राज्य में ये प्रयोग सफल हुआ तो बीस रुपए के कैप्सूल से ही पराली प्रबंधन की समस्या दूर हो जाएगी। पंद्रह दिन में इस प्रयोग के बाद किसानों को ना तो पराली जलाने की समस्या होगी, ना ही काटकर खलिहन में ले जाने की होगी। इतना ही नहीं, पानी की भी काफी ज्यादा बचत होगी। वहीं यूरिया का छिड़काव भी कम करना होगा। इसको लेकर संस्थान ने बीस रुपए की कीमत वाली चार कैप्सूल का एक पैकेट तैयार कर लिया है। बिहार में निर्यात बीस गुना बढ़ाने की शुरू हुई तैयारी। बिहार में नई निर्यात नीति के तहत silk export promotion council, leather export promotion council, pharma export promotion council और ज्वेलरी एक्सपोर्ट काउंसिल समेत दूसरे उत्पादों के एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल बिहार में खोलने पर जोर दिया गया है। इसमें अंतर्राष्ट्रीय कारोबार मेला के बारे में बिहार के निर्यातकों को आसानी से पता चल सकेगा। बिहार में आने वाले चार साल में बीस गुना निर्यात बढ़ाने की तैयारी हो रही है। देश के कुल निर्यात का आधा फीसदी से थोड़ा ज्यादा बिहार से निर्यात होता है। दो हजार पच्चीस तक इसे बढ़ाकर दस फीसदी करने की तैयारी की जा रही है। नई निर्यात नीति के तहत इसे हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है, जिसका प्रारूप तैयार कर लिया गया है। वहीं उच्च स्तर पर इसकी समीक्षा के बाद इसे मुख्यमंत्री के सहमति के लिए भेज दिया गया है। जानकारों की माने तो बिहार से निर्यात बढ़ाने के लिए पेट्रोकेमिकल उत्पाद और मांस से जुड़े प्रसंस्करण उत्पाद ग्रोथ इंजन बनेंगे। इस समय से बिहार के दूसरे डेंटल कॉलेज में शुरू होगी पढ़ाई। बिहार में अब डेंटल की पढ़ाई करने वाले छात्रों को दूसरे राज्यों की बैसाखी का सहारा नहीं लेना होगा, क्योंकि बिहार में साल दो हज़ार तेईस से nalanda के रहुई प्रखंड में निर्माणाधीन सरकारी डेंटल कॉलेज अस्पताल में डेंटल चिकित्सा की पढ़ाई शुरू होगी। इस डेंटल कॉलेज में एक सौ सीटों पर छात्रों का नामांकन बैचलर इन डेंटल साइंस में होगा। विशेष रूप से दक्षिण बिहार के लोगों की दांत की चिकित्सा के लिए इस अस्पताल में सौ बेड का अस्पताल संचालित किया जाएगा। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग के उच्च स्तरीय टीम ने हाल ही में nalanda में निर्माणाधीन डेंटल कॉलेज अस्पताल का निरीक्षण किया है और वहां निर्माण कार्यों में तेजी लाने का निर्देश दिया गया है।
दोनों विधानसभा क्षेत्र में कैंप करने पहुंचे तेजस्वी और जगदानंद सिंह। आज विधानसभा उपचुनाव के परिणाम की घोषणा होने वाली है। हालांकि परिणाम को लेकर राजद पार्टी काफी ज्यादा सतर्क नजर आ रही है। परिणाम आने से पहले ही पार्टी ने तैयारियां शुरू कर दी थी, जिसके तहत ही राजद पार्टी की तरफ से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव और जगदानंद सिंह बीते दिन से ही दोनों विधानसभा क्षेत्र में कैंप लगाए बैठे हैं। मिली जानकारी के अनुसार इस बार राजद किसी भी तरह की गड़बड़ी होने नहीं देना चाहती है, जिसके लिए पार्टी ने कमर कस ली है। इसको लेकर राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कहा कि बेईमानों से कह दो, अगर बेईमानी की तो दुरुस्त कर देंगे। बिहार में धान खरीद की हुई शुरुआत, दिक्कत होने पर इस नंबर पर करें कॉल। बिहार में धान खरीद की शुरुआत कर दी गई है। वहीं बिहार सरकार के सहकारिता मंत्री सुभाष सिंह ने सोमवार को धान खरीद की शुरुआत करते हुए कॉल सेंटर का भी शुभारंभ किया। ये कॉल सेंटर सातों दिन चौबीस घंटे काम करेगा, जिसके तहत अगर आपको भी अब धान खरीद बिक्री में कोई समस्या आ रही हो तो आप भी one eight zero zero one eight zero zero one one zero पर कॉल करके अपनी समस्या का समाधान ले सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि अक्सर ऐसे मामले आते रहते हैं कि किसानों को अपना धान बेचने में कई तरह की दिक्कत आती है। पैक्स अध्यक्ष की लापरवाही की वजह से कई बार किसानों की धान कई दिनों तक नहीं बिक पाती है। वहीं दूसरे कारणों की वजह से भी कई बार धान खरीद में देरी होती है। ऐसे में बिहार सरकार ने किसानों की सहूलियत के लिए सोमवार को कॉल सेंटर का शुभारंभ किया है। अब patna एयरपोर्ट पर यात्रियों को नहीं होगी परेशानी। patna एयरपोर्ट को लेकर यात्रियों की लगातार यही शिकायत देखने को मिली है कि यहां यात्रियों के लिए पर्याप्त सुविधा उपलब्ध नहीं हो पाती है। लेकिन इस साल ठंड के मौसम में patna एयरपोर्ट प्रबंधन यात्रियों की इस शिकायत को दूर करने वाला है, क्योंकि patna एयरपोर्ट पर यात्रियों की सुविधा को देखते हुए कई सुधार किए गए हैं, जिसका लाभ जल्द ही मिलने वाला है। यानी कि हर बार की तरह इस बार ठंड के मौसम में patna विमान यात्री फजीहत का सामना नहीं करेंगे। patna एयरपोर्ट परिसर का अस्थायी विस्तार के बाद परिसर में काफी जगह हो गई है। परिसर में कैनोपी एरिया का भी विस्तार किया गया है, जिसके चलते यात्रियों को अब शीतलहर में खुले आसमान के नीचे रहने के लिए मजबूर नहीं होना पड़ेगा। इसके साथ ही चेक इन एरिया में भी वृद्धि कर दी गई है। लालू यादव ने पूछा, सरसों का क्या भाव है? बढ़ती महंगाई को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव एक बार फिर से हमला बोलते नजर आए। उन्होंने सरसों के तेल की बढ़ती कीमतों को लेकर ट्वीट किया है। आपको बता दें कि लालू यादव patna आने के बाद से लगातार केंद्र सरकार और राज्य सरकार पर हमलावर है। लालू यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा कि सरसों के तेल का क्या भाव है, क्या आप इससे खुश हैं? रुकिए, तीन काले कृषि कानून का विपरीत प्रभाव अभी दो चार वर्षों बाद और अधिक समझ में आएगा। लालू यादव ने अपने ट्वीट में सरसों के तेल की बोतल में उसकी कीमत भी दिखाई है, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि उसकी कीमत दो सौ तीस रुपए से ऊपर है। आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने इससे पहले भी कई बार महंगाई को लेकर सरकार का घेराव किया है। कांग्रेस के सदस्यता अभियान की हुई शुरुआत। बीते दिन कांग्रेस का जनाधार देश भर में बढ़ाने के लिए बिहार कांग्रेस के प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने राज्य में मेगा सदस्यता अभियान की शुरुआत कर दी है। प्रदेश कांग्रेस कार्यालय सदाकत आश्रम में प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा, प्रदेश उपाध्यक्ष कौकब कादरी, विधान परिषद के सदस्य प्रेमचंद मिश्रा सहित कई नेता इस मौके पर मौजूद रहे। इस दौरान सैकड़ों लोगों ने कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की, जिसके तहत पार्टी ने सूबे में पच्चीस लाख लोगों को सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा है। हालांकि कांग्रेस का ये अभियान केवल बिहार में ही नहीं बल्कि ये अभियान पूरे देश भर में चलाया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, कांग्रेस पार्टी वर्चस्व को बढ़ावा देने के लिए पार्टी ने यह अभियान इकतीस मार्च तक चलाने की बात कही है। आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दें कि छब्बीस अक्टूबर को दिल्ली में कांग्रेस के बड़े नेताओं की बैठक हुई थी, उसी में कहा गया था कि मेगा सदस्यता अभियान शुरू किया जाएगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। मुफ्ती मोहम्मद सईद ने दो हज़ार दो में जम्मू और कश्मीर के मुख्यमंत्री पद को ग्रहण किया था। गुलाम नबी आजाद ने दो हज़ार पाँच में जम्मू और कश्मीर के मुख्यमंत्री पद को ग्रहण किया था। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर खराब सोलर पंखों को ठीक करने के बाद डिस्कवरी दो हज़ार सात को यात्री धरती पर सुरक्षित लौटे थे। केंद्र सरकार ने दो हज़ार आठ में सेवानिवृत्ति के बाद पेंशन फंड से धन निकालने की सुविधा समाप्त की थी। हिंदी फिल्म संगीतकार अनु मलिक का जन्म उन्नीस सौ साठ में आज ही के दिन हुआ था। हिंदी फिल्म अभिनेता शाहरुख खान का जन्म उन्नीस सौ पैंसठ में आज ही के दिन हुआ था। मराठी रंगमंच में क्रांति लाने वाले प्रसिद्ध नाटककार अन्ना साहेब किर्लोस्कर का अठारह सौ पचासी में निधन आज ही के दिन हुआ था। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का उन्नीस सौ पचास में संतानवे वर्ष की आयु में देहावसान आज ही के दिन हुआ था। टीम इंडिया की हार पर गौतम गंभीर ने उठाए सवाल। न्यूजीलैंड के खिलाफ मिली हार के बाद भारतीय टीम सभी के निशाने पर आ गई है, जिसके बाद लगातार टीम के नाकामी पर प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। इसी कड़ी में भारत के पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि ये भारतीय टीम उतनी मेंटली टफ नहीं है जो नॉकआउट मैचों के दबाव को झेल सके। टीम इंडिया के पास कई बेहतरीन खिलाड़ी हैं और टीम बहुत खतरनाक है, लेकिन बड़े मैच में जीत हासिल करने के लिए आपका माइंडसेट भी उस तरह का होना चाहिए। जब तक आप मजबूत मानसिकता के साथ मैदान में नहीं उतरेंगे तब तक आपको सफलता नहीं मिलेगी। स्पीड लिमिट क्रॉस करने पर आपको गूगल मैप भेजेगा alert. Google map speed limit function उपयोगकर्ताओं को उस सड़क की स्पीड लिमिट दिखाता है जिस पर वो चल रहे हैं और यदि वो इस पर चल रहे हैं तो उन्हें चेतावनी देता है। इसके लिए सबसे पहले आप गूगल मैप्स खोलें। दूसरी तरफ ऊपर में दाएं कोने पर प्रोफाइल पिक्चर या अपने इस इनिशियल्स पर क्लिक करें। सेटिंग्स पर जाएं, नेविगेशन सेटिंग्स पर स्क्रॉल करें। इसे टॉगल या बंद करने के लिए स्पीड लिमिट सेटिंग पर जाएं। यहां से आप आसानी से अपने स्पीड लिमिट को तय कर सकते हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है पंकज दास, माही आनंद, ज्ञान कुमार, सुजीत कुमार, विनोद कुमार, मनीष मोहरा, ओमकार सिंह, शंकर मुखिया, पूनम कुमारी, गौतम कुमार, नीरज कुमार, अनुप्रिया, ऋतिक कुमार, नुसरत जहां, रामू कुमार, पंकज सिंह। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आज Dhanteras के मौके पर आप कौन सी चीज खरीदने वाले हैं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।